हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये चौदह जुलाई से लेकर इक्कीस जुलाई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लवर्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं या फिर प्रोफेशनल फ्रंट पे आपसे कनेक्टेड हैं, जिनके साथ इस वीक आपकी डीलिंग हो रही है, उनके साथ छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए, Lovers is not a negative card, it's a very positive card, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए रिवर्स है तो फिर से मैं कहूँगी छोटे मोटे इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और अगर आप अवेयर हैं, आप थोड़ा सा कॉन्शियस रहते हैं, कॉशियस रहते हैं, तो इस चीज़ को आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, ये कार्ड कहता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं या तो उतना पैशनेट आप नहीं फील कर रहे हैं, या फिर जो भी प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड चीज़ को लेकर आप बहुत पैशनेट हैं, उस डायरेक्शन में चीज़ें कहीं ठीक नहीं हो रही हैं और ये चीज़ किसी लेवल पे आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है। क्योंकि फिर से मैं कहूँगी Lovers is not a negative card, simply you know ये कार्ड रिवर्स है तो अगेन जो चीज़ को लेकर हम बहुत पैशनेट हैं उस डायरेक्शन में चीज़ें नहीं हो रही हैं, जिस तरीके से हम चाह रहे हैं चीज़ें नहीं हो रही हैं, कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना है वो नहीं ले पा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा, दिल की सुने दिमाग की सुने। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि इस वीक आप दिमाग को थोड़ा सा रेस्ट दे दें, जो आपका दिल कहता है, जिस चीज़ को आप रियली इंजॉय करते हैं या फिर से जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, आप उसी को ही परस्यू करें, अपने दिल की ज़्यादा सुनें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है, again a very very positive card, लेकिन रिवर्स है। तो देखिए ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत करने की बात करता है, कहीं उनके साथ वेकेशन पे जाने की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है। और ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इन्हीं से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊं, जैसे होता है ना कि जब हम अपने लव्ड वंस के साथ वेकेशन प्लान कर रहे होते हैं, एक बोलता है भाई मुझे तो नैनीताल जाना है, दूसरा बोलता है नहीं मुझे तो मसूरी जाना है, और ये जो छोटे मोटे क्लैशेस होते हैं वो you know ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। अब मैं ये नहीं कह रही कि आप सबके ही लाइफ में या फिर पर्सनल फ्रंट में मसूरी नैनीताल को लेकर क्लैशेस हो रहे हैं। I just gave you an example कि कैसे you know positive चीज़ों में भी जब छोटे मोटे इश्यूज होते हैं, हमारा you know view point नहीं मैच करता है, तो जो भी मसले होते हैं वही ये कार्ड रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो फिर से मैं कहूँगी टुगेदरनेस, सेलिब्रेशन, रीयूनियन, ये सब चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन या तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं या फिर थोड़ा सा एक्साइटमेंट लेवल लो रह रहा है और छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। ये कार्ड कहीं पॉजिटिव चेंजेस की भी बात करता है। अब पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं लेकिन थोड़ी सी डिले इन्हीं से ही रिलेटेड होती हुई दिख रही है और ये पॉजिटिव चेंजेस भी सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए change of place, change of residence हो सकता है, कुछ के लिए जैसे अभी मैंने आपको बताया सिंपली आप वेकेशन पे जा रहे हैं या फिर ज़्यादा फन मज़ा मस्ती हो रही है। All in all this is a good card. तो अच्छी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन अच्छी चीज़ों के साथ साथ कभी कभार छोटे मोटे जो इशूज़ रहते हैं वो इस वीक रह सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है लाइफ स्पीडिंग अप। और ये कार्ड कहता है कि अगर आप बहुत स्लो हो रहे हैं चीज़ों को लेकर तो थोड़ा सा अपनी स्पीड को बढ़ाएं, और अगर आप ऑलरेडी बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं, बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं, तो थोड़ा सा अपनी स्पीड को कम करें। मैंने बहुत मुश्किल से ये लेसन अपनी लाइफ में सीखा है। Life is all about balance. ना तो बहुत तेज़ी ठीक होती है, ना ही बहुत स्लो होना ठीक होता है। जब हम हर चीज़ को मॉडरेट तरीके से डील करते हैं, एक मॉडरेट एनर्जीज़ में रहते हैं, यकीन मानिए हम अपने गोल मकसद को अचीव करते हैं, अदरवाइज़ फिर हम परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ऑरेंज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए टॉरस आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कोई ऐसी बात, कोई ऐसी चीज़ हो रही है जिसको लेकर एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं, जिसको लेकर काफ़ी एक बर्डन, स्ट्रेस भी आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और दूसरी बात, Tarot से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर भी कर सकते हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ये जो प्रेशर, टेंशन आप महसूस कर रहे हैं, ये शायद आप ही की क्रिएशन है, क्योंकि आपने बहुत सारी चीज़ें अपने ऊपर ली हुई हैं, आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। और थोड़ा सा अगर आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करते हैं, अपने प्रेशर को, यानी कि आप हो सकता है कि ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहे हैं, जितना आप कर सकते हैं उससे भी ज़्यादा कर रहे हैं, और अगर इस चीज़ को आप चेक करके करेक्ट करते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। और मैं हमेशा आपको रबर बैंड का एग्जाम्पल देती हूँ कि रबर बैंड को जब हम थोड़ा सा स्ट्रेच करते हैं ना, ठीक रहता है, लेकिन जब हम ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेच करते हैं तो वो टूट जाता है। इसी तरीके से हमारी फिजिकल, मेंटल, इमोशनल बॉडी होती है। अगर हम जितना हमारी बॉडी सह सकती है उससे थोड़ा सा ज़्यादा प्रेशर देते हैं तो वो ले लेती है, लेकिन हम जब ज़रूरत से ज़्यादा प्रेशर देते हैं, यानी कि जितना हमारी बॉडी नहीं ले पा रही होती है, तो फिर उस टाइम हमें रियलाइज़ नहीं होता, लेकिन आगे चलकर फिर हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि इस वीक कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ हैं, बट यस मैं ये ज़रूर कह रही हूँ कि जो भी इश्यूज़ आपको परेशान कर रहे हैं उनको अगर आपने रिजॉल्व नहीं किया, उनको अगर आपने चेक करके करेक्ट नहीं किया, तो आगे चल के ज़रूर आपकी हेल्थ ख़राब हो जाएगी। इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हाई प्रीस्टेस रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो आप बहुत टाइम से थोड़ा सा पर्सनल फ्रंट में चीज़ों से विड्रॉ कर रहे थे, यानी कि आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे थे, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, थोड़ा ना आपको इस जोन से, इस एनर्जी से खुद को बाहर निकालना है, यानी कि थोड़ा सा आपको एक्टिव होना है। आप अभी तक हो सकता है काफ़ी पैसिव चल रहे थे अपने पर्सनल फ्रंट में। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट पे आप एक्टिव थे, लेकिन मन ही मन आप इतना नहीं चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व कर रहे थे, पार्टिसिपेट कर रहे थे, आपका मन कहीं चीज़ों से बैक सीट ले रहा था या आपने मन ही मन चीज़ों से विड्रॉ करा हुआ था। और कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे भी हो सकता है कि आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे थे और इस वीक आप कहीं इन्हीं एनर्जीज में से खुद को या तो बाहर निकालना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा डीप इन्हीं एनर्जीज़ में जा रहे हैं। अब देखिए अगर आप खुद को इन्हीं एनर्जी से बाहर निकाल रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप डीप जा रहे हैं तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही कि आप विड्रॉ ना करें, टाइम टू टाइम थोड़ा सा विड्रॉ करना, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ में रहना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम बहुत टाइम तक इसी एनर्जी में रहते हैं तब हम इसी एनर्जी में डीप जाते हैं और फिर you know हमारा मन नहीं करता है इस एनर्जी से बाहर निकलने का। और life is all about balance, ना तो किसी भी चीज़ का टू मच ठीक है ना ही टू लेस ठीक है। कभी कभी हम विड्रॉ करें, अगेन इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहें, फिर उसमें से खुद को निकाल के एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व करें, वो एक आइडियल सिचुएशन होती है। लेकिन हम बहुत ज़्यादा अगर पैसिव हो जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं तब फिर इश्यूज़ मसले हमारी लाइफ में होना शुरू हो जाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। हो सकता है कि आप पीछे सीक्रेसी मेंटेन कर रहे थे अपने किसी लव्ड वन से, या ओवरऑल ही जो भी आपके क्लोज सर्कल के लोग हैं उनसे कोई बात नहीं शेयर कर रहे थे, अपनी फीलिंग्स, अपना जो भी आप कहना चाहते हैं नहीं एक्सप्रेस कर रहे थे, और इस वीक आपको लग रहा है कि बस बहुत हो गया, आप अगेन अपने आप को इन एनर्जी से बाहर निकालना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं।
बहुत ज़्यादा ही चीज़ों को लेकर डीप में जा रहे हैं, आप विजडम से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। तो थोड़ा थोड़ा अगर आप ख्याल रखते हैं इन्हीं चीज़ों का तो ये वीक ठीक जाएगा, नहीं रखेंगे तो किसी लेवल पे छोटा मोटा परेशान हो सकते हैं। और देखिए high priestess again is not a negative card, ये एक पॉजिटिव कार्ड है लेकिन रिवर्स है। तो जो भी हाई प्रीस्टेस वाली एनर्जीज़ हैं, यानी कि पैसिव रहना, बहुत एक्टिवली चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व होना, वो टू मच या टू लेस हो सकती हैं, जिसकी वजह से छोटे मोटे इश्यूज हो सकते हैं। और इसको चेक करके, करेक्ट करके आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्वान स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है time for a deep dive. तो देखिए ये कार्ड कहीं आपको इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहने की बात करता है, या फिर मैं कहूँगी थोड़ा सा अपनी इनर वॉइस को, थोड़ा सा अपनी अंतर मन की आवाज़ को सुनने को कहता है। और जो आपकी इंट्यूशन, गट फीलिंग कहती है, अगेन इनर वॉइस कहती है, उसको इस वीक आप ज़रूर फॉलो करें। वैसे तो हमें हमेशा ही फॉलो करना चाहिए, लेकिन जब गाइडेंस आती है तो इसका मतलब होता है कि हम ऐसा नहीं कर रहे हैं और करने की ज़रूरत है। Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था टॉरस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर बहुत एक स्ट्रेस टेंशन आपको हो रही है या फिर स्ट्रेस टेंशन आप ले रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि वाकई में कुछ मसला है, कुछ प्रॉब्लम है जो आपको बहुत परेशान कर रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि छोटी मोटी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं और आप बहुत ज़्यादा उन पे फोकस कर रहे हैं या फिर बहुत एक नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं। इनफैक्ट देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जो भी हमारी लाइफ में प्रॉब्लम है ना, वो बड़ी होगी छोटी होगी, ये काफ़ी हद तक हमारे ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि प्रॉब्लम का कोई साइज़ नहीं होता है, उस प्रॉब्लम को अगेन हम कितना बड़ा बनाते हैं, कितना छोटा करते हैं, ये हम पे डिपेंड करता है। For example problem fifty percent है, अब अगर हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स उसको लेकर क्रिएट करते हैं, क्रिप करते हैं, परेशान होते हैं, तो वो problem hundred, two hundred, thousand percent तक भी जा सकती है। लेकिन वहीं हम पॉजिटिव थिंकिंग रखते हैं, कोई भी नेगेटिव थॉट आता है उसको तुरंत रिकॉल, कैंसिल, डिलीट करके you know एक नया थॉट उसकी जगह पे क्रिएट करते हैं, इसी चीज़ को लेकर एक अवेयरनेस रखते हैं, तो वो जो फिफ्टी परसेंट प्रॉब्लम होती है ना, वो धीरे धीरे कम होते होते टेन फिफ्टीन परसेंट रह जाती है। तो इसी तरीके से देखिए जो भी इशू आपकी प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह रहा है, उसको आप कितना बड़ा अपने मन में बनाते हैं, कितना छोटा बनाते हैं, वही डिपेंड करेगा या वही डिटरमिन करेगा कि ये वीक आपका कैसा जाएगा। कुछ चीज़ें होती हैं जिनको हम बदल सकते हैं, हम ठीक कर सकते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं नो मैटर what हम उनको नहीं ही ठीक कर सकते हैं। ऐसे केस में जब हम एक्सेप्टेंस लेकर आते हैं, जब हम एक सरेंडर मोड में रहते हैं, जब हम यूनिवर्स पे या जिन भी गॉड को मानते हैं उन पे ट्रस्ट रखते हैं, तो हम अपनी लाइफ को आसान करते हैं। और जब हम हर चीज़ का कंट्रोल अपने हाथ में लेने की कोशिश करते हैं और वर्स्ट एक आउटकम अपने माइंड में सोचते हैं और उसी को ही रियल मान के चीज़ों को डील करना शुरू कर देते हैं, तो फिर हम अपनी प्रॉब्लम को, अपनी लाइफ को और ज़्यादा ख़राब करते हैं या फिर मैं कहूँगी कि वर्सन करते हैं। तो देखिए, इसी चीज़ का अगर आप ख्याल रखते हैं आप इस वीक को बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो फिर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the fool reverse का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत एक केयरलेस सा, केयरफ्री सा एटीट्यूड आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि बस you know अब आपने किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा ओवर थिंक नहीं करना है, आपने बहुत ज़्यादा फ्यूचर नहीं प्लान करना है, आपने बहुत ज़्यादा पास्ट में नहीं रहना है, आपने बस प्रेजेंट मोमेंट को जीना है। और कहीं देखिए ये थिंकिंग बहुत अच्छी चीज़ होती है। इनफैक्ट जब इस थिंकिंग को हम रियल लाइफ में अप्लाई करते हैं हमारी लाइफ बड़ी आसान हो जाती है। लेकिन जब भी, भी कोई भी चीज़ हम ओवर करते हैं तो फिर हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। यानी कि केयर फ्री हो जाएं बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन इन the process अगर आप केयरलेस हुए तो फिर आप खुद को परेशान करेंगे। अब रिस्क लेना पड़ता है हमें लाइफ में, जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं यकीन मानिए ग्रोथ प्रोग्रेस हो ही नहीं सकती। लेकिन वहीं जब हम अनकैलकुलेटेड रिस्क लेना शुरू कर देते हैं, बिना सोचे समझे रिस्क लेते हैं, तो फिर हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखना है। अगेन केयर फ्री रहें, केयरलेस ना हो और <clears throat> you know एक चाइल्ड लाइक इनोसेंस रखें चीज़ों को डील करने की, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इमेच्योर ना हो और बिना सोचे समझे चीज़ों को ना करें, अनकैलकुलेटेड रिस्क ना लें। किसी भी चीज़ को लेकर हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है तो जो भी एक्सपीरियंशियल इंसान है आपकी लाइफ में जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, उनसे ज़रूर एक बारी सलाह ले लें, उनसे ज़रूर चीज़ों को डिस्कस कर लें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए स्टार फिश स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है open yourself to infinite possibilities. तो देखिए जो भी आप चाहते हैं उसके लिए इनफिनाइट पॉसिबिलिटीज़ आपके लिए अवेलेबल हैं, यानी कि बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं और जो भी आप चाहते हैं वो पॉसिबल है। थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी आप यूनिवर्स पे फेथ रखें और नेगेटिव थिंकिंग को अपने माइंड में ना आने दें, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा नुकसान अगर कोई चीज़ हमारा करती है तो वो हमारे ही नेगेटिव थॉट्स, हमारे ही नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें इतना हमारा नुकसान नहीं करती हैं जितना कि हम खुद का नुकसान करते हैं। और इस चीज़ को अगर हम समझ जाएं, हम थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू कर दें, तो फिर हम अपनी लाइफ को आसान करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारी लाइफ में कुछ हुआ, हम most of the times external front में लोगों को, सिचुएशन को ब्लेम कर रहे होते हैं कि भाई इसने मेरे साथ ठीक बिहेव नहीं किया ना, इसलिए मैं परेशान हूँ। और इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जब आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि भाई अगर सामने वाला मेरे साथ मिसबिहेव कर रहा है, शायद मैंने बहुत ज़्यादा दे दिया, या फिर मैंने अपनी एक हेल्दी बाउंड्रीज़ नहीं बनाई, मैंने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नहीं मेंटेन किया, इसलिए वो मिसबिहेव कर रहा है, तो हम चीज़ों को करेक्ट कर पाते हैं। लेकिन जब हम सामने वाले पे ब्लेम डालते हैं ना, हम अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस नहीं ला पाते हैं और फिर लाइफ कॉम्प्लिकेट होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है। तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखें, आप देखेंगे आपका हफ्ता अच्छा जाएगा, और नहीं रखेंगे तो फिर थोड़ा बहुत परेशान होंगे। एंड Astrology से एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डेथ, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेके बड़े क्लिंगी हो सकते हैं, बहुत एक अटैचमेंट महसूस कर रहे हैं। कहीं हो सकता है कि कुछ चीज़ों को let go करने की ज़रूरत है और आप let go नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए जब भी भी ऐसी एनर्जीज़ में हम होते हैं, हम कहीं ठीक ठाक चीज़ों को ख़राब करते हैं या फिर एक ग्रोथ प्रोग्रेस हमारे लाइफ में नहीं आ पाती है, क्योंकि जो चीज़ें हमें सर्व नहीं कर रही होती हैं ना, उनको हमें let go करना ही पड़ता है, तभी नई चीज़ें या फिर मैं कहूँगी ब्यूटीफुल चीज़ें हमारी लाइफ में आती हैं। देखिए जब हम छोटे थे, हो सकता है कि बहुत ही कोई अच्छे हमारे फेवरेट शूज़ हों, लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमें उनको छोड़ना ही पड़ता है। और अगर हम ज़बरदस्ती उन शूज़ में अपने पैरों को फिट इन करने की कोशिश करें तो फिर हम परेशान होंगे। और अगर हमें किसी तरीके से आ भी गए, चलिए मान लिया वो शूज़, हम उन शूज़ को पहन के चलेंगे तो हमारे पैर में दर्द होगा। इसी तरीके से life is all about letting go and holding on. हमें पता होना चाहिए कि किन चीज़ों को हमें let go करना है, किन चीज़ों को हमें होल्ड ऑन करना है, और तभी एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस हमारी लाइफ में आती है। और कितनी बारी क्या होता है ना, हमारा बड़ा एक कंफर्ट जोन हो जाता है, हमें पता है कि ये चीज़ हमें सर्व नहीं कर रही है, किसी लेवल पे परेशान कर रही है, लेकिन कहते हैं ना, known devil is better than the unknown devil. तो हमें लगता है कि भाई ये सिचुएशन तो हमें पता है, कोई बात नहीं, ये चीज़ हम बर्दाश्त कर लेते हैं, अननोन पता नहीं कैसा होगा। लेकिन जब तक हम अननोन में डाइव इन नहीं करते हैं, जो भी नई चीज़ें हमारी लाइफ में आने के लिए रेडी होती हैं उनको एक्सप्लोर नहीं करते हैं, फिर से मैं कहूँगी एक ग्रोथ प्रोग्रेस हम नहीं ला पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है, अगेन जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं आप उनको let go करें। ओवर अटैचमेंट किसी भी चीज़ से, इंसान से, सिचुएशन से ना रखें और अगेन नई चीज़ों को welcome करें। आप देखेंगे कि ये वीक आपका बहुत अच्छा जा रहा है। लेकिन अगर आपने ऐसा नहीं किया तो फिर आप अपनी ग्रोथ और प्रोग्रेस को किसी लेवल पे ब्लॉक करेंगे। और कहीं देखिए एंडिंग बिगनिंग्स इस वीक या तो हो रही हैं या फिर करने की ज़रूरत है, और दोनों ही सिनेरियो में एक सरेंडर मोड में रहना, एक्सेप्टेंस रखना और जैसे अभी मैंने आपको बताया पुरानी चीज़ों को let go करना, नई चीज़ों को welcome करना बहुत अहम रहेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक पर्सनल फ्रंट में या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल की प्लानिंग चल रही है, या बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, या फिर you know आप बहुत तेज़ी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, यानी कि आपने बहुत अपनी एक स्पीड मेंटेन करी हुई है। सडन चेंजेस कुछ के लिए हो सकते हैं एंड ये भी हो सकता है कि जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसको आप you know अपना गोल बना के बहुत तेज़ी से उसकी तरफ क्लैरिटी के साथ मूव कर रहे हैं। और ये कार्ड देखिए मूवमेंट की भी बात करता है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर पर्सनल फ्रंट में स्टक महसूस कर रहे थे तो उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और क्लैरिटी रखते हुए दिख रहे हैं चीज़ों को लेकर। अगर कन्फ्यूजन थी, समझ में नहीं आ रहा था भाई क्या करें, तो क्लियर होते हुए दिख रहे हैं। अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करके उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड कहता है कि आप इम्पल्सिव हो सकते हैं, आप जल्दबाजी कर सकते हैं। अब देखिए इमीडिएट एक्शन हमें लेना पड़ता है टाइम्स, लेकिन जब हम इम्पल्सिव हो जाते हैं, जल्दबाजी करते हैं ना, तो हम बिना सोचे समझे बहुत सारी चीज़ें करते हैं। उस टाइम हम नहीं समझ पाते हैं, आगे चलकर परेशान होते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रखें कि बहुत ओवर जल्दबाजी आप किसी भी चीज़ को लेकर ना करें। एंड दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि आप थोड़े से ब्लंट हो सकते हैं अपने कम्युनिकेशन में, थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकते हैं। अगेन बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपको लगे कि भाई आपके इस ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन से सामने वाला हर्ट हो रहा है, तो इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए फिर जब सामने वाला हर्ट होता है ना, उस टाइम अगेन हमें रियलाइज़ नहीं होता, लेकिन बाद में हम खुद ही बुरा फील करते हैं, यार खाम खा हमने कह दिया ना, देखो अब बेचारे परेशान हो रहे होंगे या हर्ट हो रहे होंगे, तो हमें खुद को भी नहीं अच्छा लगता। सामने वाला तो जो नाराज़ होता है, बुरा फील करता है, वो अलग ही है। तो इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें। All in all personal front neutral है, प्रोफेशनल फ्रंट को बेहतर कर सकते हैं अगर जो एडवाइस आपको कार्ड दे रहे हैं आप उसको फॉलो करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बीवर स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ले अ सॉलिड फाउंडेशन। तो कैसे एक स्टेबिलिटी आए उस पर फोकस करें, कैसे you know एक सिक्योर होकर चीज़ों को डील करें उस पर फोकस करें। क्योंकि पर्सनल फ्रंट में आप कहीं बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, यानी कि एक मूवमेंट दिख रही है, कहीं एक स्पीड से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, which is very good. लेकिन फोकस होना चाहिए कि भाई जो भी हम कर रहे हैं उससे एक स्टेबिलिटी हमारी लाइफ में आए, हम चीज़ों को अनस्टेबल ना करें। एंड प्रोफेशनल फ्रंट में भी यस, यही चीज़ को अगर आप माइंड में रखते हैं तो बेहतर रहेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए टॉरस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे।
तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the emperor reverse, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक अनस्टेबिलिटी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। ओवरऑल के लिए ये कार्ड कहता है कि बहुत सिस्टमैटिक तरीके से, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, एक डिसिप्लिन लाना चाह रहे हैं, नहीं ला पा रहे हैं। और जो लोग जॉब करते हैं उनकी जॉब से रिलेटेड भी इशूज़ रह सकते हैं, पावर पोजिशन अथॉरिटी से रिलेटेड इशूज़ रह सकते हैं। यानी कि आपको ऐसे लग सकता है कि जितनी रिस्पेक्ट आप डिजर्व करते हैं आपको नहीं मिल रही है, या जो पावर, जो पोजीशन आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाह रहे हैं वो आपको नहीं मिल रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई अथॉरिटेटिव फिगर है, उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, लेकिन साथ ही साथ छोटे छोटे मसले, छोटे मोटे मसले भी हो रहे हैं, यानी कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है। तो देखिए अगेन पावर पोजीशन अथॉरिटी से रिलेटेड इश्यूज मसले होंगे। फिर से कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेगा। या तो खुद की पावर आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, जो पोजीशन आप चाह रहे हैं आपको नहीं मिल पा रही है, जो अथॉरिटी आप मेंटेन करना चाह रहे हैं नहीं हो पा रहा है, या फिर you know इस तरीके को कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, उनके साथ छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं। और दूसरी बात, ये कार्ड अगेन जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सिस्टमैटिक तरीके से जो चीज़ें नहीं हो रही हैं और जो एक ऑर्गेनाइज तरीके से आप चीज़ें नहीं कर पा रहे हैं उसके अराउंड मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और इन्हीं चीज़ों को आप चेक करके करेक्ट करते हैं तो इस वीक को आप बेहतर करेंगे। नहीं तो देखिए again emperor is not a negative card, तो कुछ भी खराब नहीं हो रहा है, बट इन्हीं चीज़ों को मेंटेन करने की ज़रूरत है, इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करें, लेकिन अगर ओवर मैच्योर हो रहे हैं तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हैंगमैन रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि काफ़ी टाइम से या फिर इस वीक ही आप बहुत स्टक पर्सनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, काफ़ी कॉम्प्रोमाइजेज आप करते हुए दिख रहे हैं, एडजस्टमेंट्स आप करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि इस वीक या तो आप ओवर ही इसी एनर्जी में जा रहे हैं, यानी कि ओवर एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, ओवर कॉम्प्रोमाइजेज कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, मुझे थोड़ा सा खुद को इन चीज़ों में से बाहर निकालना है। और आप बहुत you know अपना चीज़ों को देखने का, डील करने का नज़रिया भी बदलना चाह रहे हैं, नहीं बदल पा रहे हैं, या फिर you know इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए कुछ भी फिर से मैं कहूँगी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन बहुत ग्रेट भी चीज़ें नहीं होती हुई दिख रही हैं। अब देखिए खासकर पर्सनल फ्रंट की बात करें, अगर आप थोड़ा सा अपना नज़रिया चेंज करें चीज़ों को डील करने का, आप थोड़ा सा अपना परसेप्शन बदलें, आप डिफरेंट एंगल से चीज़ों को देखें तो आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। आप कॉम्प्रोमाइज़ेज एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन the process आप ख्याल रखें कि आप टू मच he compromises ना कर दें कि आपका सेल्फ ही कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है। और देखिए आप लोग लियोज़ हैं, आपके लिए सेल्फ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब भी, भी आपका सेल्फ कॉम्प्रोमाइज़ होगा ना तो आप दिल से खुश नहीं रहेंगे। सरफेस लेवल पे आप कर तो लेंगे लेकिन मन ही मन ये चीज़ आपको बहुत परेशान करेगी। तो इन चीज़ों का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर Astrology से आप लोगों के लिए नाइटिंगेल स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है लव is all around. तो हो सकता है लियोज इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो लव आप डिज़र्व करते हैं, जो लव आप चाहते हैं आपको नहीं मिल रहा है और थोड़ा सा आप इसी चीज़ को लेकर डिसहार्टन हो रहे हैं। तो ये कार्ड आपको रिमाइंड करा रहा है कि आपके आसपास लव है लेकिन शायद आप देख नहीं पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स में हमने देखा छोटे मोटे इश्यूज मसले चल रहे हैं और जब ऐसा होता है तो कभी कभी लव्ड वंस के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाता है और हमें ऐसे लगने लगता है कि भाई ये हमें लव नहीं करते हैं या फिर कोई हमें लव नहीं करता है। But that is not the truth, love is all around you. और एक बारी फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, पर्सनल फ्रंट में थोड़ा सा डिसिप्लिन से चीज़ों को डील करें, सिस्टमेटिकली चलें। और एक ईगो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकता है, उस ईगो को ना आने दें तो आप चीज़ों को बेहतर करेंगे। पर्सनल फ्रंट में मैंने अभी आपको बताया ही और गाइडेंस आपको फिर से कहूँगी कहता है कि अपना नज़रिया थोड़ा सा चीज़ों को देखने का बदलें और love is all around you, उसको आप देखेंगे समझेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में माइनर इरिटेशन, माइनर फ्रस्ट्रेशन रह सकती है। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ये कार्ड कहता है कि शायद आप बहुत एनालिटिकल हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, आप बहुत क्रिटिकल हो रहे हैं। होता है ना कभी कभी हमें सिर्फ गलत ही चीज़ें दिखती हैं और हम इतना उन पर फोकस करते हैं, फिर हम परेशान होते हैं, हम क्रिप करते हैं। और आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं which is very good specifically professional front में, लेकिन कोई भी चीज़ ओवर होती है ना तो हमें परेशान करती है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर करें, ओवर एनालिटिकल ना हो, ओवर क्रिटिकल ना हो, क्योंकि देखिए थोड़ा बहुत क्रिटिकल जब हम होते हैं तभी हम मिस्टेक्स को करेक्ट भी कर पाते हैं, लेकिन फिर से ओवर कोई भी चीज़ ना करें। और एक इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें। और you know technical काम हो सकता है इस वीक आप ज़्यादा कर रहे हैं।
थोड़ा सा कुछ के लिए हो सकता है कि आप चीज़ों को जानने के लिए, समझने के लिए बहुत क्यूरियस हो रहे हैं, किसी चीज़ को समझ लर्न करना चाहते हैं, किसी चीज़ को अगेन मैं कहूँगी जानना चाहते हैं, और किसी न्यूज़, मैसेज, ईमेल का अगर आप वेट कर रहे हैं इस वीक, या तो आपको नहीं मिल रहा है और मिल भी रहा है तो कहीं बहुत एक हैप्पी फीलिंग आपको नहीं दे रहा है, बहुत अच्छा आप नहीं फील कर रहे हैं, थोड़ा आप परेशान हो सकते हैं। अब देखिए माइनर आर्काना का कार्ड है, ऊपर से पेज का कार्ड है, तो माइनर ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, कुछ भी बड़ा नहीं होता हुआ दिख रहा है। और मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आप अपने थॉट्स को लेकर अवेयर रहें, अगर जो भी नेगेटिव थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं आप उनको चेक करके करेक्ट करें तो चीज़ों को आप बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि हर प्रॉब्लम, हर इशू का root cause is your thoughts. जब हम इस चीज़ को समझ जाते हैं ना, यकीन मानिए ज़िंदगी आसान हो जाती है। और जब हम इस चीज़ को नहीं समझते हैं, नेगेटिव थॉट्स हमारे माइंड में आते रहते हैं और हम you know उनको चेक नहीं करते हैं, करेक्ट नहीं करते हैं, वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं, तो धीरे धीरे करके परेशानी हमारी बढ़ती रहती है। इस वीक बहुत माइनर इश्यूज इसी से रिलेटेड रहते हुए दिख रहे हैं और अगर आपने चेक कर लिया तो चीज़ों को आप फ्यूचर के लिए भी, इस वीक के लिए भी बेहतर करेंगे, नहीं किया तो फिर परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the chariot reverse का कार्ड है और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है या तो आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं या इसी से रिलेटेड प्लानिंग है और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड इश्यूज, मसले रह सकते हैं। अब देखिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो सकते हैं, स्पेशली अगर आप अपने व्हीकल से ट्रैवल कर रहे हैं तो व्हीकल में कुछ खराबी हो सकती है। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप अपने व्हीकल से ट्रैवल कर रहे हैं तो अच्छे से सर्विस करा लें, उसको you know check कर लें कि वो ठीक ठाक है, कोई मसला तो नहीं है उसमें। और दूसरी चीज़ मैंने आपको बताया कि अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। होता है ना, हमें लगता है कि हम कब प्लान करें, हम कब ट्रैवल करें या फिर you know किस चीज़ से ट्रैवल करें, तो इसी तरीके के मसले रह सकते हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। एक स्टक एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। अब रीज़न अगेन सब वर्गोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप बहुत एग्रेसिव हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि जितना एग्रेशन की ज़रूरत है उतना एग्रेशन नहीं है। देखिए एग्रेशन हमेशा ही नेगेटिव नहीं है। एग्रेशन अगर पॉजिटिव डायरेक्शन में अप्लाई किया जाए तो हमारे गोल्स, हमारे मकसद को अचीव करने में हेल्प करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी थोड़ा बहुत पॉजिटिव एग्रेशन बहुत ज़रूरी भी होता है चीज़ों को करने के लिए, कहीं you know चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेने के लिए। तो इस वीक आपने ज़रूर चेक करना है कि एग्रेशन अगर मिसिंग है तो पॉजिटिव एग्रेशन लेकर आएँ और कॉन्फिडेंटली चीज़ों को आगे लेकर जाएं, और अगर ओवर एग्रेसिव हो रहे हैं तो उसको थोड़ा सा कम करना है। <clears throat> एंड हर सिनेरियो में कहीं you know आगे बढ़ें। बोलते ना जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह शाम। और जो भी चीज़ रुक जाती है, वो चाहे पानी हो चाहे कोई भी चीज़ हो, वो स्टैग्नेंट हो जाती है और फिर बदबू मारने लगती है। तो यहाँ पर फिर से कहूँगी, रुके ना, आगे बढ़ें। और मैंने बहुत क्लियरली अभी बताया कि अगर बहुत एग्रेसिव हो रहे हैं उसको थोड़ा सा कम करें, बैलेंस करें। नहीं है एग्रेशन, मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, तो कुछ करें जिससे कि आप अपने गोल को लेकर मोटिवेटेड फील करें, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट हो, आगे बढ़ें। और यस, अगर इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो ये वीक अच्छा जाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बटरफ्लाई स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ट्रांसफॉर्मेशन is beautiful. तो बहुत क्लियर मैसेज है कि चेंजेस को ना ब्लॉक करें। अगर कोई चीज़ चेंज हो रही है या चेंज करने की ज़रूरत है तो वो ज़रूर करें, क्योंकि देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने चैरियट रिवर्स में देखा कि कहीं आगे बढ़ने की ज़रूरत है, आप किसी भी रीज़न की वजह से नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो आपकी लाइफ है, आपकी सिचुएशन है, आपने चेक करना है what is blocking you from moving forward. आगे बढ़ने से क्या चीज़ आपको रोक रही है उसको आपने चेक करना है और करेक्ट करना है, आगे बढ़ना है। प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन हो रही है और इस चीज़ को चेक करें और चेंजेस फिर से मैं कहूँगी जहाँ लाने की ज़रूरत है वहाँ ज़रूर लेकर आएँ। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का या तो गेन फ़ायदा हो रहा है या फिर कैसे एक फाइनेंशियल फ्रीडम आए, कैसे फाइनेंशियली चीज़ें ग्रो करें, प्रोग्रेस करें, आप उस पर बहुत अटेंशन दे रहे हैं। और देखिए अगर फ़ायदा हो रहा है तो किसी भी तरीके से हो सकता है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई अटकी हुई पेमेंट आपको मिल गई, कुछ के लिए हो सकता है जितना प्रॉफिट आपने सोचा था आपको उतना मिल रहा है या उससे ज़्यादा मिल रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि अगर आपको उधार पैसे चाहिए तो वो मिल रहे हैं। और देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे, लेकिन किसी भी तरीके का एक फ़ायदा हो सकता है। और यहाँ पे देखिए अगर डायरेक्टली मनी पैसे से रिलेटेड फ़ायदा नहीं हो रहा तो मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड इनडायरेक्ट गेन फ़ायदा हो रहा है। या फिर से मैं कहूँगी कि कैसे you know वो एक फाइनेंशियल फ्रीडम आप अचीव करें, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी है, अगेन उस पर आप अटेंशन दे रहे हैं क्योंकि ये किंग का कार्ड है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई मेल फिगर है या फीमेल है जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टॉवर रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में कोई चीज़ आपको एंग्शियस एनर्जीज दे रही है, आपको रेस्टलेसनेस दे रही है, आप एक सफोकेशन, एक घुटन महसूस कर रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक रिस्ट्रिक्शंस हैं, एक लिमिटेशंस हैं। अब देखिए ये रिस्ट्रिक्शंस, ये लिमिटेशंस भी सबके लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए फैमिली की तरफ से हो सकता है आप कुछ कहना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है कि जिनको आप लव करते हैं, कहीं रिलीजन डिफरेंट है, कास्ट डिफरेंट है, फैमिली नहीं अप्रूव कर रही, तो ये एक रिस्ट्रिक्शंस हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप नाइट आउट करना चाह रहे हैं या you know आप पार्टीज अटेंड करना चाह रहे हैं, घर वालों की तरफ से या सोसाइटी, रिलीजन, किसी की भी तरफ से रिस्ट्रिक्शंस हैं। आप देखिए यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिए हैं समझाने के लिए कि किस तरीके की रिस्ट्रिक्शंस रह सकती हैं इस वीक के लिए। और ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है तो मैं you know पूरी लाइफ के लिए नहीं बोल रही हूँ, सिर्फ और सिर्फ इस वीक आप ऐसा महसूस कर सकते हैं। अब मेरे हिसाब से most of the times restrictions हमारे माइंड की होती हैं, हमारे बिलीफ सिस्टम की होती हैं, और जिसकी वजह से जो हम करना चाहते हैं नहीं कर पाते हैं। कितनी बारी हम अज्यूम कर लेते हैं, कितनी बारी हम प्रेशर में आ जाते हैं, दबाव में आ जाते हैं, कितनी बारी उस सिचुएशन में हमने खुद को ही रखा होता है, यानी कि हम निकलना ही नहीं चाहते हैं। और मोस्ट ऑफ the times मैंने देखा है जब मैं लव रीडिंग्स करती हूँ, लव रीडिंग वाले सेशन करती हूँ, तो मैं मैंने ये रियलाइज़ किया है कि जो इंसान है वो बोल रहा है मैम मैं निकलना ही नहीं चाहता, इवन पार्टनर मुझे अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे हैं या मुझे अटेंशन नहीं दे रहे हैं या फिर you know वो नहीं इस रिलेशनशिप में आना चाह रहे हैं, मैं परेशान हूँ, मुझे पता है मुझे पता है मुझे मूव ऑन करना है, but I don't want to move out move on from this you know situation. तो इस तरीके की भी एनर्जीज रहती हैं। और जब भी भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आप अपने आप को इस सिचुएशन से बाहर निकालें, नहीं तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। कितनी बारी अगेन सेल्फ क्रिएटेड होता है, कितनी बारी वाकई में सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं, लेकिन जो भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हों, हम अपने थॉट्स को चेंज करके, अपने बिलीफ सिस्टम्स को चेंज करके, हम सोल्यूशन पे फोकस करके कहीं चीज़ों को बेहतर करते हैं। कितनी बारी जो भी प्रॉब्लम हमारी लाइफ में होती है हम प्रॉब्लम पे ही फोकस करते रहते हैं, वो प्रॉब्लम ही बढ़ती रहती है और हम सोल्यूशन पे अटेंशन ही नहीं देते हैं। तो देखिए ये वीकली रीडिंग है, बहुत बड़ा मसला नहीं होगा, बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, लेकिन अगर इस तरीके की एनर्जीज आप महसूस करें प्लीज़ आप सोल्यूशन पे फोकस करें, कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं उस पर फोकस करें। और अगर एंग्शियस एनर्जीज हैं it's fine, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की बात है, लाइफ हमेशा ही सेम नहीं होती है। और जब एंग्शियस एनर्जीज हो रही है ना तो उस टाइम आप अपने थॉट्स को चेक करके करेक्ट करें। डेफिनेटली उस टाइम पे आपको नेगेटिव थॉट्स आ रहे होंगे और आप अगर अपने थॉट्स को चेक करके करेक्ट कर लेते हैं, ये एंग्शियस एनर्जी से भी आप इजीली बाहर निकल जाएंगे। तो देखिए अवेयरनेस से सब चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं। और इस वीक अगर इसी तरीके की अवेयरनेस आप रखते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया अभी, आप अपने नेगेटिव थॉट्स को चेक करके करेक्ट करें, उनको you know positive thoughts के साथ रिप्लेस करें, अपने बिलीफ सिस्टम्स को चेक करें और जो भी चीज़ आपको सफोकेट कर रही है या जो भी प्रॉब्लम है उस पर ना फोकस करके कैसे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं उस पर फोकस करें। ये वीक आपका बेहतर जाएगा, नहीं तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बीटल स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है मैजिक वर्क्स थ्रू you. तो देखिए बहुत अच्छा कार्ड की तरफ से आपके लिए रिमाइंडर है कि मैजिक आपके अंदर है। देखिए हम सब लोग ही सोल हैं और सोल परमात्मा का यानी कि सुप्रीम सोल का हिस्सा है और इस हिसाब से हमारे अंदर भी मैजिक है। बट हम जब भी, भी मिरर देखते हैं, हम लोगों को देखते हैं, हमें फिजिकल बॉडी दिखती है और हम भूल जाते हैं कि हमारे अंदर पावर है, हमारे अंदर मैजिक है। हम ये समझने लगते हैं कि हम ये बॉडी है और जब हम बॉडी पे फोकस करते हैं तो बहुत चीज़ें हमारे लिए लिमिटेड हो जाती हैं। तो यहाँ पर ये कार्ड आपको यही रिमाइंड करा रहा है, the magic is within you, be in that awareness और उसको यूज़ करें, उसको you know utilise करें और आप देखेंगे कि कैसे चीज़ें बदल रही हैं आपकी लाइफ में। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the world और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन आपको मिल सकता है। किसी भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे वो कंप्लीट होती हुई दिख रही है। और मैं ये भी कह सकती हूँ कि एक फेज़ कुछ स्कॉर्पियोज के प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी चीज़ को लेकर एंड हो रहा है, नया फेज़ शुरू हो रहा है। तो all in all ending beginning भी हम कह सकते हैं कि इस वीक किसी लेवल पे हो रही है। अब ये सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आप किसी प्रोजेक्ट पे बहुत टाइम से काम कर रहे थे, वो प्रोजेक्ट आपका एंड हो रहा है, अब आपको लग रहा है कि चलिए भी देखते हैं कि कौन सा नया प्रोजेक्ट आप करना चाहते हैं, आपको मिलेगा अगर आप जॉब करते हैं।
और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी टीम के साथ आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, उस टीम के साथ आपका रोल ख़त्म हो रहा है, आप नई टीम को ज्वाइन कर रहे हैं। कुछ के लिए जगह हो सकती है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। और कहीं देखिए फिर से कहूँगी कोई काम आप कर रहे थे बहुत टाइम से, वो भी कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये वर्ल्ड का कार्ड है। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आउट ऑफ the country से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ हो रही है। अब ये जनरल रीडिंग है तो ये आउट ऑफ the country से रिलेटेड रिलेटेड एक्टिविटी भी सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप प्लानिंग कर रहे हैं, out of the country travel करना चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल ही कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ the country आपके क्लाइंट्स हैं, आप उनसे कनेक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाहते हैं। अब जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी आपको अप्रिसिएशन, रिकग्निशन अपने कोलीग्स या फिर लव्ड वन, क्लोज वन से मिलती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इमोशनली थोड़ा सा अनस्टेबल आप महसूस कर सकते हैं। देखिए अनस्टेबल बड़ा हैवी वर्ड है, तो इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है। But yes, you know mood swings हो रहे हैं, बड़े सेंसिटिव हो रहे हैं और कहीं बच्चों की तरह बिहेव कर रहे हैं। कहीं कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बच्चा ही है आपकी लाइफ में जिसके साथ इंटरेक्शंस हो रही हैं और वो बहुत इमोशनली डिमांडिंग हो रहा है, या फिर आप इमोशनली बहुत डिमांडिंग हो रहे हैं अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ। उनकी छोटी छोटी सी बातें आपको हर्ट कर रही हैं, छोटी छोटी सी बातों को आप दिल पर लगा रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ स्कॉर्पियोस तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। ऑल इन ऑल देखिए इमोशनली कैसे आप स्ट्रांग बन सकते हैं या फिर इमोशनली कैसे आप अच्छे तरीके से चीज़ों को हैंडल करें, इसके ऊपर आप ज़रूर फोकस करें। कोई न्यूज़, मैसेज, ईमेल का अगर आप वेट कर रहे हैं तो थोड़ा सा डिले होता हुआ दिख रहा है और जिस तरीके का एक लविंग केयरिंग मैसेज आप चाह रहे थे उस तरीके का एक लविंग केयरिंग मैसेज आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। तो देखिए Page of Cups is not a negative card, it's a positive card, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए रिवर्स है और ख़ासकर ये इमोशंस, फीलिंग्स की बात करता है जिनको लेकर आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं या फिर एक उथल पुथल सी रहती हुई दिख रही है। और इसी चीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट करते हैं इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर करेंगे। दूसरी चीज़, अगर आपको लगे कि आप इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत एक बचकाना सा बिहेवियर हो रहा है, इमोशनली बहुत डिमांडिंग हो रहे हैं, तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। ऐसा करेंगे इस वीक को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर जो छोटा मोटा एक you know emotionally low feel करने की वजह से इश्यूज रहते हैं वो रह सकते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भी आपके लव्ड वन आपको उतना अटेंशन नहीं दे रहे हैं, उतना you know उनकी तरफ से आपको लव नहीं मिल रहा है और कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप जिस तरीके से अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को एक्सप्रेस करना चाहते हैं वो आप नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर से इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रीनो स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ओवरकम एनी ऑब्स्टिकल्स। और देखिए यहाँ पर अगर मैं आपके कार्ड्स देखूं तो मेजर ऑब्स्टिकल्स, मेजर परेशानियां नहीं रहती हुई दिख रही हैं। प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट में इमोशंस, फीलिंग से रिलेटेड जो एक ऑब्स्टिकल्स हो सकते हैं वो ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पर कार्ड आपको बहुत ही क्लियरली रिमाइंड करा रहा है कि आपके अंदर पावर है, पोटेंशियल है, आप किसी भी ऑब्स्टिकल को ओवरकम कर सकते हैं। और जब इस एनर्जी में आप रहेंगे आप देखेंगे कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं। और अगर इस चीज़ को आप नहीं एहसास करेंगे तो फिर से कहूँगी थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the empress और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक कंफर्ट रह सकता है, एक लग्जरी रह सकती है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे तो डेफिनेटली एक पॉजिटिव आउटकम मिलेगा। इनफैक्ट जो भी काम आप कर रहे हैं उसके लिए बहुत एक फर्टाइल ग्राउंड रहता हुआ दिख रहा है। फर्टाइल ग्राउंड क्या करता है, आप थोड़ा सा भी एफर्ट करते हैं आपको रिजल्ट मिलता है। बंजर भूमि में बहुत आपको मेहनत करनी पड़ती है, उसके बाद भी श्योरिटी नहीं होती कि आपको पॉजिटिव आउटकम या फिर रिजल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा। और इस वीक फिर से कहूँगी एक फर्टाइल ग्राउंड रहता हुआ दिख रहा है। थोड़ा सा भी एफर्ट कर रहे हैं उसके रिजल्ट्स आपको मिलते हुए दिख रहे हैं। मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड गेन, फ़ायदा हो रहा है या फिर इन्हीं को ही आप भोगते हुए दिख रहे हैं। यानी कि मनी, पैसे से रिलेटेड भी ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। आपको किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक गेन, फ़ायदा हो सकता है या फिर बहुत मज़े में आप अपनी काम को करते हुए दिख रहे हैं। आपको काफ़ी एक एप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी जो भी आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड मिलता हुआ दिख रहा है। एंड हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए जो काम आप बहुत टाइम से करना चाहते थे, जिसको लेकर आप बहुत पैशनेट हैं, आप बहुत लव करते हैं, एंजॉय करते हैं, वो काम आप कर रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है because the Empress is one of the most beautiful card in the deck. क्योंकि यहाँ पे एम्प्रेस पे एक फीमेल है जो कि मदर एनर्जीज को रिप्रेजेंट करती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल या फिर मेल भी हो सकते हैं जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से काफ़ी एक supportive, cooperative you know energies आपके लिए रह रही हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। क्या बात है सेजिटेरियस, ये वीक दोनों ही फ्रंट्स के लिए एक बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि किंग ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं प्यार, मोहब्बत, लव, फीलिंग्स, इमोशंस को रिप्रेजेंट करता है। ये कार्ड अपराइट है तो कहीं ये चीज़ें आपको मिल रही हैं या फिर आप किसी के लिए बहुत फील करते हुए दिख रहे हैं। Overall eating, drinking, merry making या तो रह रहा है, या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है आप इंजॉय कर रहे हैं। कहीं you know अपनी फीलिंग्स, लव किसी खास लव्ड वन को आप एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर कोई खास लव्ड वन आपके लिए एक्सप्रेस कर रहे हैं अपना लव, अपनी फीलिंग्स, या you know in general के लिए भी जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं और कहीं फिर से कहूँगी मज़ा मस्ती सी रहती हुई दिख रही है। तो ऑल इन ऑल पूरा ही हफ्ता आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए हॉर्स स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है फ्रीडम is yours. यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुल आपके लिए मैसेज है कि कोई भी चीज़ अगर आपको प्रेशराइज कर रही है या फिर कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो आपको बहुत बर्डन कर रही हैं, बहुत ज़्यादा you know आप रिस्ट्रिक्टेड फील कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि बहुत लिमिटेड हो गए हैं आप, तो उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ज़रूर ऑफ ऑफलोड करें। आप जितना खुद को फ्री रखेंगे, फालतू की चीज़ों में नहीं बांधेंगे, उतना इस वीक जो भी पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं उनको आप एंजॉय कर पाएंगे। नहीं तो देखिए ये वीक तो काफ़ी अच्छा जा रहा है लेकिन उस तरीके से आप नहीं एंजॉय कर पाएंगे अगर आपने खाम खा की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, खाम खा की चीज़ें अपने ऊपर ली, आपने खुद को लिमिट किया, आपने खुद को रिस्ट्रिक्ट किया। तो फ्री रखना है अपने आप को मेंटली, इमोशनली और फिजिकली भी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशन को लेकर काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं। कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए हो सकता है कि आप बहुत सेंसिटिव भी हो रहे हैं, जहाँ पे छोटी छोटी सी चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं, छोटी छोटी सी चीज़ों को आप दिल पे लगा रहे हैं। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में जब भी भी हम बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल होते हैं, हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं, उस टाइम हम नहीं इस चीज़ को रियलाइज़ कर पाते हैं, लेकिन इसी की वजह से आगे चलकर बहुत इश्यूज, बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ कैप्रिकॉर्न तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि अदरवाइज़ आप लोग काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होते हैं, लेकिन इस वीक कहीं ये एनर्जीज मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है जिसको आप अचीव करना चाहते हैं, उसके बारे में आप सोच तो बहुत रहे हैं, ख्वाब तो बहुत देख रहे हैं, विजन क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एटीट्यूड मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए, उसको मैनिफेस्ट करने के लिए। और ये भी आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि कहते हैं ना vision without action is nothing. और देखिए Knight of Cups is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, लेकिन इन एनर्जीज़ के साथ स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो आप चाहते हैं उसको अचीव नहीं कर पाएंगे। और इस वीक अगेन आपको उतना एहसास नहीं होगा, लेकिन आगे चलकर फिर थोड़ा सा आप परेशान होंगे। और परेशान भी not in the sense कि कुछ आपका नुकसान हुआ है, लेकिन आपको ऐसा लग सकता है कि काश उस टाइम एक्शन ले लिया होता, काश उस टाइम इनिशिएटिव ले लिया होता तो आज इस चीज़ को अचीव कर लिया होता। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कप्स के कार्ड्स हैं। और फिर से कहूँगी आप लोग बहुत रियलिस्टिक और प्रैक्टिकल होते हैं, लेकिन इस वीक ये एक एनर्जी दोनों ही फ्रंट्स के लिए मिसिंग रहती हुई दिख रही है। और मैंने हमेशा अपने वीडियोस में कहा है कि आइडियल सिचुएशन होती है हार्ट और माइंड का बैलेंस। जब हम ओवर लॉजिकल होते हैं तब भी चीज़ों को ख़राब करते हैं, ओवर इमोशनल सेंटिमेंटल होते हैं तब भी चीज़ों को ख़राब करते हैं। तो कोई भी चीज़ you know अकेले में ठीक नहीं होती है, हमेशा एक बैलेंस्ड अप्रोच ही हमें बेस्ट रिजल्ट्स देती है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में जो भी आपके आसपास है कहीं you know आपको एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है पीछे ऐसी एनर्जीज थी जहाँ पे आप इमोशनली बहुत लो फील कर रहे थे, आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, इन्हीं एनर्जीज से खुद को बाहर निकालना है। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही डीप आप इन्हीं एनर्जीज में जा रहे हैं, यानी कि किसी से बात करने का मन नहीं कर रहा, किसी से कनेक्ट करने का मन नहीं कर रहा, किसी के साथ इंटरैक्ट करने का मन नहीं कर रहा और अपने ही जोन में आप रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी आप पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसके लिए मोटिवेशन मिसिंग रहती हुई दिख रही है, एंथुजियाज्म मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जब ये दोनों चीज़ें मिसिंग होती है ना तो लाइफ बड़ी डल और बोरिंग हो जाती है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप कॉन्शियस लेवल पे एफर्ट करके कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आए, आप थोड़ा सा मोटिवेटेड फील करें। क्योंकि अगर आपने कॉन्शियस एफर्ट नहीं किया तो इन्हीं एनर्जीज में आप इतना डीप जाते जाएंगे कि फिर उसमें से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा। और अगर ऑलरेडी आप एफर्ट कर रहे हैं तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है।
एंड यस, इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो ये वीक ठीक जाएगा, क्योंकि दोनों ही नेगेटिव कार्ड्स नहीं हैं, बट यस बहुत ग्रेट एनर्जीज की भी बात नहीं करते हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फ्रॉग स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है क्लियर आउट the clutter. तो देखिए यहाँ पे क्लटर ज़्यादा इमोशनल लेवल पे रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि मैंने जैसे अभी आपको बताया कि आप चीज़ों को लेकर काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। तो जब तक आप इस इमोशनल जो भी चीज़ें आप महसूस कर रहे हैं इनको क्लियर आउट नहीं करेंगे तब तक आप बेटर नहीं फील कर पाएंगे और आप इन्हीं एनर्जीज से खुद को बाहर नहीं निकाल पाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके एक्सटर्नल फ्रंट में, आप यानी कि घर में कोई एरिया है, मोस्ट ऑफ the times छत होती है, स्टोर रूम होता है, उसको हम रेगुलर बेसिस पे नहीं साफ़ करते हैं, उसमें बहुत क्लटर होता है, उसमें बहुत सारा you know सामान हम ऐसे ही फेंक देते हैं या किसी भी वजह से, अगेन मैं कहूँगी क्लटर होता है। या आपके वर्क प्लेस पे कोई ऐसा एरिया है जहाँ पे आपने सफाई बहुत टाइम से नहीं करी है, तो ज़रूर इन एरियाज़ को भी क्लियर करें, क्योंकि हमारा जो एक्सटर्नल फ्रंट होता है वो हमारे इंटरनल फ्रंट को भी इम्पैक्ट करता है। और जब हम एक्सटर्नल लेवल पे चीज़ों को क्लियर करते हैं तो इंटरनल लेवल पर भी एक क्लियर क्लैरिटी आती है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले, छोटी मोटी कॉन्फ्लिक्ट रह सकती है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि मैंने बहुत क्लियरली कहा है छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले। ये माइनर आर्काना का कार्ड है, ऊपर से ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है और Tarot से गाइडेंस लेके आप इस वीक को बेहतर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली गाइडेंस आपके लिए ये होगी कि कोई भी डिस्कशन आपको लगे नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, आप तुरंत खुद को विड्रॉ करें कर लें, खाम खा उसमें ना अपने आप को उलझाएं। अगर किसी भी इंसान के साथ आपके गोल्स नहीं अलाइन हो रहे हैं, व्यू पॉइंट नहीं मैच कर रहा है, तो इस वीक आप इन चीज़ों से या फिर इन लोगों से भी खुद को विड्रॉ करें। आप किसी भी चीज़ में ना उलझें, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि किसी चीज़ में आपको लगे कि आप उलझ सकते हैं, आपने उसको अवॉइड करना है। और ये कार्ड कहीं कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की भी बात करता है, तो इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आपने बेस्ट होना है, आपने सबसे आगे बढ़ना है और इसी के लिए आप थोड़ा सा एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। देखिए हेल्दी कंपटीशन हमें ग्रो करने में हेल्प करता है, लेकिन जब ये कंपटीशन नेगेटिव हो जाता है तो बहुत स्ट्रेस, बहुत टेंशन देता है।
तो ये कॉम्पिटिटिव स्पिरिट अगर आप महसूस कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा भी आपको लगे कि अनहेल्दी कंपटीशन रह रहा है तो अवॉइड करें। और फिर से कहूँगी, अगर हेल्दी कंपटीशन है तो बहुत अच्छी बात है, ये ग्रोथ और प्रोग्रेस लेकर आएगा आपके प्रोफेशनल फ्रंट में। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी बहुत एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज हैं। किसी एक चीज़ पे हो सकता है फोकस ना कर पा रहे हो और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पीछे ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालना है। और कुछ के लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा इन्हीं एनर्जीज में डीप जा रहे हैं, यानी कि जहाँ पे डिस्ट्रैक्शन है, फोकस नहीं कर पा रहे हैं अपने गोल पे, आपको डिसीजन चॉइस लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं एंड बहुत एक कंफ्यूजन सी रह रही है। मैं फिर से क्लियर कर दूं, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे ऐसी एनर्जीज थी, इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई सारी डिस्ट्रैक्शंस हटाओ, जो कंफ्यूजन है उसको हटाओ, क्लैरिटी लेकर आओ और जो चाहते हैं उस पर फोकस करो। और जो भी डिसीजन और चॉइस लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो डिसीजन और चॉइस लो। तो कुछ की ऐसी एनर्जीज होंगी जहाँ पे आप अगेन you know इन चीज़ों पे फोकस करें। कुछ के लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा ही डीप कंफ्यूजन में या डिस्ट्रैक्टेड वाली एनर्जीज में जा रहे हैं। अब देखिए, आप पहले से ही एफर्ट कर रहे हैं इस एनर्जीज में से निकलने के लिए, बहुत अच्छी बात है। और अगर नहीं कर रहे हैं तो ये कार्ड आपको यही मैसेज देता है कि जितनी जल्दी आप जो भी चीज़ें आपको कंफ्यूज कर रही हैं, डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं, उनको अपने माइंड से, अपनी लाइफ से हटाएंगे, क्लैरिटी लेकर आएंगे, उतनी ही जल्दी आप चीज़ों को बेहतर करेंगे। क्योंकि seven of cups again is not a negative card, but yes, अगर आपने गाइडेंस नहीं ली, आप जो चीज़ों को चेक करके करेक्ट कर सकते हैं उनको नहीं आपने चेक करके करेक्ट करा, तो खाम खा की चीज़ों में आप उलझेंगे, खाम खा की कन्फ्यूजन में आप पड़ सकते हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए ड्रैगन फ्लाई स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ट्रुथ ट्रांसेंड्स इल्यूजन। और देखिए, हमने यहाँ पर देखा कि एक you know distracted C energies हैं, डिस्ट्रैक्शन भी कहीं एक इल्यूजन को ही रिप्रेजेंट करती है। और यहाँ पर बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि इस जो भी कंफ्यूजन आपके मन में रह रही है पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट में, उसको सच ही क्लियर कर सकता है। तो एक गाइडेंस इस कार्ड की ये है कि जब तक भी आप सच से वाकिफ़ ना हो, जब तक भी आपको एक पूरा सच किसी भी चीज़ को लेकर नहीं पता हो, आप एक्शन इनिशिएटिव नहीं लेंगे। होता है ना कभी कभी हम इतने श्योर नहीं होते हैं, हम आधे अधूरे मन से चीज़ों को करते हैं और फिर हमें रिजल्ट नहीं मिलता है या फिर चीज़ें ख़राब होती हैं, हम बाद में परेशान होते हैं। तो इस वीक जब तक आप श्योर ना हो, जब तक आपको लगे कि भाई आपको कंप्लीट ट्रुथ नहीं पता है, सच नहीं पता है तब तक आप चीज़ों को ना डील करें। और दूसरा मतलब इसका ये है कि सच को जानने की कोशिश करें। और ट्रस्ट मी, अगर आप ऐसी एनर्जीज में रहेंगे, यानी कि जो भी चीज़ आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है आपके पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट में, आप सच से खुद को वाकिफ़ करने की कोशिश करेंगे तो जो भी इश्यूज हमने दोनों फ्रंट्स के लिए देखे, आप देखेंगे कि ये क्लियर हो जाएंगे और एक बेटर एनर्जीज आप इस वीक अपने लिए ला पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस महसूस करते हुए दिख रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है उन्होंने ग्लोब अपने हाथ में पकड़ा हुआ है और यहाँ पे ये रिप्रेजेंट करता है कि जैसे दुनिया आपकी मुट्ठी में है, वैसी फीलिंग आपको हो रही है। और इसी कॉन्फिडेंस के साथ, इसी एश्योरिटी के साथ आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, यानी कि ग्रोथ, प्रोग्रेस पे आप फोकस कर रहे हैं, कैसे आप चीज़ों को एक्सपैंड करें उस पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक ग्रोथ, प्रोग्रेस, एक्सपेंशन आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है और किसी you know इंसान का एक सपोर्ट, एक हेल्प भी रहती हुई दिख रही है। आउट ऑफ the country से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है स्पेसिफिकली अगर आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है तो आउट ऑफ the country जो भी आपके क्लाइंट्स हैं या फिर जिनसे आप सामान लेते हैं उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, जितनी नॉर्मली होती है उससे ज़्यादा हो रही है। तो देखिए जो भी दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सबके लिए डिफरेंट लेवल्स पे ये आउट ऑफ the country से रिलेटेड एक्टिविटी या इन्वॉल्वमेंट रहेगी। ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the hermit का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि या तो एक अकेलापन आप चाह रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं, यानी कि इस वीक आप बहुत ज़्यादा लोगों से you know बातचीत या फिर इंटरेक्शंस नहीं करना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई मुझे ना अकेला टाइम चाहिए अपने लिए, या फिर कुछ के लिए हो सकता है जैसे अभी मैंने कहा कि एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं और कितनी बारी हमारे आसपास सब होते हैं तो भी हम एक अकेला अकेलापन महसूस करते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस और एनर्जीज भी सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिफर करेंगी।
ओवरऑल के लिए एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, आप बहुत डीपली उसके बारे में सोचते हुए, अब देखिए मैंने कहा डीपली सोचते हुए, डीपली सोचना is not a negative thinking and deeply सोचना is not over thinking also. कितनी बारी हम बहुत गहराई में चीज़ों को समझना चाहते हैं, उनके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले, उस डायरेक्शन में और आगे बढ़ने से पहले, तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और मुझे लगता है टाइम टू टाइम थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तभी शायद you know हम राइट डिसीजंस, राइट एक्शन ले पाते हैं। लेकिन जब हम टू मच डीप चले जाते हैं चीज़ों में, तब फिर कहीं हम चीज़ों को ख़राब करते हैं, क्योंकि देखिए तब ये ओवर थिंकिंग बन जाती है। हालांकि ये कार्ड अपराइट है <clears throat> तो ऐसा नहीं मुझे लग रहा है कि आप ओवर डीप जाएंगे, बट थोड़ा सा भी अगर आपको लगे कि भाई आप ज़रूरत से ज़्यादा डीप चीज़ों में जा रहे हैं, वो कोई भी चीज़ हो सकती है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, या फिर आपका थॉट प्रोसेस हो सकता है, आपका बिलीफ सिस्टम हो सकता है, या अगेन कोई भी और चीज़ हो सकती है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि again Hermit is not a negative card, it's a neutral card. और ये एनर्जीज एट टाइम्स हमें चाहिए होती हैं, ज़रूरी होती हैं, लेकिन मॉडरेट में हर चीज़ ठीक होती है। कोई चीज़ अच्छी हो बुरी हो, जब ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है, और ये तो एक न्यूट्रल एनर्जीज हैं। तो बस इस चीज़ का ख्याल रखना है कि किसी भी चीज़ के डीप में ना जाएं। डीप में तो जाएंगे लेकिन ओवर you know deep में ना जाएं। एंड यस, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज हैं। इस वीक आप थोड़ा सा you know बहुत चीज़ों में खुद को नहीं इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं, नहीं आप कर पा रहे हैं, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हैं और अकेले रह रहे हैं, या फिर फिर से मैं कहूँगी अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए क्रो स्पिरिट का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है को क्रिएट विद the spirit. तो ये कार्ड आपको यही मैसेज देता है कि जो भी आप चाहते हैं पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट में, उसको आप क्रिएट कर सकते हैं, उसको आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं अपने एंजल्स के साथ वर्क करके, अपने एंजल्स के साथ कनेक्ट करके। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ कनेक्ट किया, कितना आप रेजोनेट कर पाए।